कुछ फूड ऐसे होते हैं जो आपकी ovary me sist को बढ़ावा देते हैं, तो ऐसे फूड आपको नहीं लेने हैं। अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहती हैं, प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हैं, तो आपको इस चीज़ पे और ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। और कुछ जो फूड होते हैं जिसकी वजह से आपको ovary की सिस्ट की समस्या होती है, तो ये आगे चल के किस चीज़ को बढ़ावा देते हैं, आगे चल के इससे पीसीओडी, पीसीओएस की समस्या होती है और उसके साथ ही साथ आपको टाइप टू डायबिटीज़ की समस्या भी हो सकती है। तो इन सभी दिक्कतों से बचने के लिए आपको कुछ चीज़ों को avoid करना चाहिए, अपने food से हटा देना चाहिए। उन चीज़ों में पहली चीज़ है मैदा, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा आम हो गया है। और मैदा अगर आप डेली खाते हैं तो ये तेज़ी से आपका वेट गेन करता है और बॉडी में इन्फ्लामेशन लाता है। और आजकल की जो लाइफ स्टाइल है उसमें बिस्किट वगैरह लोग आमतौर पे खाते हैं, इतना ध्यान भी नहीं देते हैं कि वो डेली मैदा खा रहे हैं। बिस्किट है, समोसा है, पिज़्ज़ा, बर्गर है, ये ब्रेड है, इन सभी चीज़ों में मैदा होता है, मैदे से बनी होती हैं ये सभी चीज़ें। तो ये सभी चीज़ें इन्फ्लामेशन पैदा करती हैं शरीर में और इस वजह से आपके ovary me sist की समस्या हो सकती है इन फ्यूचर। तो अगर आपका वेट तेज़ी से गेन हो रहा है, पीरियड में दिक्कत आ रही है, तो आप मैदे वाली चीज़ों से आज ही परहेज़ करना शुरू कर दीजिए। दूसरे नंबर पे आता है शुगर, चीनी। क्योंकि शुगर का इंटेक अगर आप बराबर कर रही हैं और आप उतनी एनर्जी आप वेस्ट नहीं कर रही हैं, तो शुगर फिर आपकी बॉडी में जमना शुरू हो जाती है, फैट बनना शुरू हो जाता है और बॉडी में इन्फ्लामेशन आना शुरू हो जाती है और इससे ovary में कई बार सिस्ट बन जाती है। तो अगर आपका वेट बढ़ रहा है, आप उतना ज़्यादा एक्टिव नहीं है, तो शुगर का इंटेक कम से कम करिए और कोशिश करिए कि वाइट शुगर, वाइट शुगर का आप इस्तेमाल बिल्कुल बंद कर दीजिए। उसकी जगह आप गुड़ का यूज़ कर सकती हैं, आप ब्राउन शुगर का यूज़ कर सकती हैं, लेकिन वो भी कम मात्रा में करें। और जो तीसरा है वो होता है रेड मीट। बहुत सारे लोग रेड मीट का सेवन करते हैं, लेकिन रेड मीट का सेवन अगर आप लगातार कर रही हैं तो इससे भी सिस्ट होने की संभावना काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। क्योंकि रेड मीट अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में खाती हैं तो बहुत ज़्यादा मात्रा में सेवन करने से ये एस्ट्रोजन के लेवल को बढ़ाता है शरीर में। तो जब एस्ट्रोजन का लेवल अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो ovary me sist की समस्या हो सकती है। उसके अलावा आप प्रोसेस्ड food का सेवन ना करें, क्योंकि इन चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा प्रिजर्वेटिव मिला हुआ होता है जिससे ये लंबे समय तक सही रखा जा सके, लेकिन जब ये आपके शरीर में जाता है तो बहुत सारे दिक्कतें पैदा करता है। तो इसलिए प्रोसेस food से आप दूरी बना लें। तो ये जो लिस्ट मैंने बताई है, इन सभी चीज़ों से अगर आप दूरी बना लेती हैं तो अगर आपको ovary me sist की समस्या हो रही है तो वो बहुत हद तक अपने आप ही दूर हो जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करें।